स्वागत है आप सभी का DRV NEWS में। मैं मेघा खाड़े। corona virus के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने देश भर में चिंता फैलाई हुई है। ओमिक्रॉन के कारण ब्रिटेन में पहली मौत हुई है। आइए देखते हैं इससे जुड़ी आगे की जानकारी क्या है। ओमिक्रॉन को लेकर एक नई स्टडी ने चिंता बढ़ा दी है। ब्रिटेन और साउथ अफ्रीका के रिसर्च की इस स्टडी में दावा किया है कि अगर सावधानियां नहीं बरती गई तो ब्रिटेन में अप्रैल तक 25 से 75 हजार मौतें हो सकती हैं। ब्रिटेन पहले ही कोरोना के बढ़ते केसेस से जूझ रहा है। वहां बढ़ते केसेस के बाद रविवार को प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने देश को संबोधित कर दिसंबर अंत तक 18 से ज्यादा आबादी को बूस्टर डोज देने का टारगेट सेट किया है। London School of Hygiene and Tropical Medicine और स्टेलनबोश यूनिवर्सिटी के रिसर्च ने ये स्टडी की है। ओमिक्रॉन पर वैक्सीन के बेअसर होने का खतरा है और इस पर बूस्टर डोज कितना कारगर होगा ये भी अभी पता नहीं है। रिसर्च ने इन्हीं दो पैमानों के आधार पर अलग-अलग परिस्थितियों में ओमिक्रॉन किस तरह नए केसेस और मौतों को बढ़ा सकता है, इसका आकलन किया गया है। कोरोना के नए केसेस से ब्रिटेन समेत यूरोप के कई देश परेशान हैं। ब्रिटेन में ओमिक्रॉन के अब तक 3000 से भी ज्यादा केसेस मिल चुके हैं। ब्रिटेन ने रविवार को कोरोना के अलर्ट लेवल को 3 से बढ़ाकर 4 लेवल पर कर दिया है। अलर्ट लेवल 4 का मतलब है कि कोरोना का ट्रांसमिशन ज्यादा है, जिसका सीधा असर स्वास्थ्य सेवाओं पर पड़ रहा है। इससे पहले मई में लेवल 4 का अलर्ट जारी किया गया था। ब्रिटेन में स्वास्थ्य विशेषज्ञ चेतावनी दे चुके हैं कि अगर इसी तरह से केसेस बढ़ते रहे तो स्वास्थ्य सेवाएं घुटनों पर आ जाएंगी। कोरोना की वजह से ब्रिटेन में नॉर्मल बीमारियों के इलाज की वेटिंग लिस्ट 50 लाख से ऊपर जा चुकी है। बढ़ते खतरे को देखते हुए प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने 18 साल से ऊपर के सभी लोगों को दिसंबर अंत तक बूस्टर डोज देने का टारगेट रखा है। इससे पहले ये टारगेट जनवरी तक का था। भारत में भी 8 राज्यों में ओमिक्रॉन फैला हुआ है। इसी के चलते कोरोना के गाइडलाइंस फॉलो करना ज़रूरी हो गया है। हाथों को सैनिटाइज करना, मास्क, डबल मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना बहुत ज़रूरी है। DRV NEWS में बस अभी के लिए इतना ही। DRV NEWS चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस पे कमेंट, इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।